हेलो गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Career Nirmaan में। दोस्तों आपके लिए कुछ ज़रूरी अपडेट्स लेकर आया हूं मैं। ये अपडेट है PGT SOCIOLOGY MALE, इसके ऑफर ऑफ APPOINTMENT आ गए हैं। इसकी पोस्ट कोड जो थी सिक्सटी फोर बाई ट्वेंटी थी, यानी 2020 की वैकेंसी थी। तो जो भी बच्चे सिलेक्ट हो गए थे ई डोजियर भरने के बाद, उनके ऑफर ऑफ APPOINTMENT आए हैं। उनमें सारी डिटेल्स दी हुई हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको लेके जानी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। यानी एक तरह से डिपार्टमेंट आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करा रहा है। उसके बाद में मेडिकल होगा और उसके बाद में ज्वाइनिंग होगी, ठीक है। इसमें सभी चीज़ें दी हुई हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं, कितनी कॉपी लेके जानी है, ओरिजिनल में क्या लेके जाना है और किस डेट को जाना है और किस टाइम पे जाना है आपको, ठीक है। पहला है ये ललित कुमार शर्मा का। इसके बाद में आगे देखते हैं। ये सेकंड है करमवीर माथुर का, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है पाँच एक तिरानवे। जिनको भी पता नहीं चल पाया है वो इस वीडियो को देख लें और अच्छे से समझ लें क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। ये तीसरा, इसके बाद में कौन सा है, तीसरा है सुरेंद्र कुमार जंडू का, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे। इनका रोल नंबर है triple one eight zero one triple zero three five. इसके बाद में चौथा किसका है, धीरज कुमार का, जिनकी डेट ऑफ बर्थ बाईस चार उन्नीस सौ नब्बे है। इसके बाद में नवाब कुमार सिंह, जिनकी डेट ऑफ बर्थ पंद्रह चार उन्नीस सौ तिरानवे है, ठीक है। इसके बाद किसका है, जितेंद्र कुमार, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह सात उन्नीस सौ सतहत्तर। इसके बाद किसका है, इसके बाद है नवीन कुमार का, जिनकी डेट ऑफ बर्थ पंद्रह आठ उन्नीस सौ चौरानवे है। फिर है अशोक कुमार का, जिनकी डेट ऑफ बर्थ दस सात उन्नीस सौ चौरासी है। सबसे लास्ट में है राजेश कुमार, जिनकी डेट ऑफ बर्थ दस एक उन्नीस सौ अट्ठासी है। अब मैं आपको बता देता हूँ उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। चार current passport size photo, self declaration, ये इंस्ट्रक्शन नंबर चौदह में दिया हुआ है क्या-क्या डिक्लेरेशन देना है आपको। इसके बाद form of acceptance of offer of appointment, oath of allegiance for Indian national duly filled in and signed by the candidate, ये सब आपको एडुटेल की वेबसाइट पे मिल जाएँगे, ठीक है। उसके बाद में जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उनके original certificate along with one set of clear photocopy, दोनों साइड की फोटोकॉपी होने चाहिए और दोनों साइड को सेल्फ अटेस्ट किया जाना चाहिए। उसके बाद में एनसीटीई का सर्टिफिकेट, जो कि रिकॉग्निशन सर्टिफिकेट है, एफिलिएशन सर्टिफिकेट भी बोल देते हैं, जो O T P R M S website से बनता है। आपने बनवा लिया होगा, नहीं बनवाया है तो बनवा लीजिए। उसके बाद अगर आप ओबीसी वाले हैं तो ओबीसी एनसीएल, साथ में ओबीसी सर्टिफिकेट, एससी है तो एससी का सर्टिफिकेट, अगर आप डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी। और जो भी आपको फॉर्म भरने हैं, अंडरटेकिंग है, एम्प्लॉय इन्फॉर्मेशन है, फॉर्म ऑफ एक्सेप्टेंस है, आपको एडुटेल की वेबसाइट पे मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। उनकी कॉपी निकाल लीजिए और जितनी कॉपी बोला है आपको उतनी कॉपी लेके चले जाइए, ठीक है। उन्हें फिल कर लीजिए, जो भी डिटेल भरें आप सही से भरें, कुछ भी गलत डिटेल ना भरें, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा भी कोई डाउट हो आपको, आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपके ऑफर ऑफ APPOINTMENT में सभी चीज़ें लिखी हुई हैं, आपको क्या ले जाना है और कितनी कॉपी ले जानी है, इसे ढंग से पढ़ लें और जो भी डॉक्यूमेंट्स हो सही से भरें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।